बिना खोया, बिना मावा, बिना पनीर और बिना घी, बिना गैस जलाए इस मिठाई को हमने बनाया है, जो कि दिखने में बिल्कुल मार्केट की मिठाई जैसा लग रहा है ना, और स्वाद इसका एकदम वैसा ही है। मैं बोलूँगी उससे भी ज़्यादा स्वादिष्ट ये बनकर रेडी हो जाता है और बनाने में सिर्फ आपको 10 मिनट का समय लगेगा। ये जितना बनाना इसे आसान है, खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। अगर आपने एक बार इस मिठाई को बना लिया ना घर पे, तो बार-बार आप बनाएंगे, इतना ज़बरदस्त ये मिठाई बनकर रेडी होता है। तो चलिए बना लेते हैं। आप सभी का स्वागत है kitchen to kitchen puja में। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आप मिक्सी का जार लीजिए और इसमें एक चौथाई कप चीनी डाल दीजिए। अब इसमें जाएगा 10 से 11 बादाम और 10 से 11 आप काजू डाल दें और इसे अच्छे तरीके से हम पीस लेंगे, यानी कि ग्राइंडर में अच्छे से पीसना है मिक्सी में। यहाँ पे हमने पाउडर कर लिया है ड्राई फ्रूट और चीनी का, तो एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब सेम मिक्सी के जार में हम ले लेंगे 1 कप डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, यानी कि नारियल का बुरादा आपको लेना है 1 कप, और इसे भी अच्छे तरीके से है ना पीस लेना है मिक्सी में, बिल्कुल बारीक पीसिएगा। तो ये भी हमने पीस कर रेडी कर लिया है और अब इसे हम डाल देंगे, जिसमें चीनी और ड्राई फ्रूट वाला पाउडर डाला था ना, उसी में आपको डाल देना है इसे। इस सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को हम चम्मच की मदद से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें एक दूसरे में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। तो बस यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब यहाँ पे मैं 2 चम्मच दूध डाल रही हूँ। आप इसके जगह पे मलाई भी डाल सकते हैं। दूध को गर्म कर लीजिए, रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने दीजिए और उसके बाद 2 चम्मच दूध डालिए। अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप मिल्क पाउडर। आप किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं। और अब अच्छे तरीके से इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। इस मिठाई को बनाने के लिए आपको 2 या 3 चम्मच ही दूध की ज़रूरत पड़ेगी, ज़्यादा दूध मत डालिएगा, क्योंकि जब आप मिक्स करेंगे ना तो जो चीनी का पाउडर है वो मेल्ट होगा और जो हमारा मिल्क पाउडर होता है वो भी हल्का सा चिपचिपा होने लगता है। तो इसीलिए सिर्फ 2 या 3 चम्मच आपको दूध इसमें डालना होगा। अच्छे से यहाँ पे चम्मच की मदद से नहीं मिक्स हो रहा है तो मैं अपने हाथों का इस्तेमाल करूँगी और हाथों की मदद से एक अच्छा सा सख्त मतलब टाइट डो लगाना है, बिल्कुल चिपचिपा डो नहीं होना चाहिए। तो हमने यहाँ पर डो बनाकर रेडी कर लिया मिठाई के लिए। अब 2 पार्ट में इसे डिवाइड कर देंगे, ठीक है। एक पार्ट हम वाइट रहने देंगे और जो दूसरा वाला पार्ट है इसमें हम येलो फूड कलर डालेंगे थोड़ा सा और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं 1 पिंच येलो फूड कलर डालती हूँ और अच्छे से ये मिक्स कर लिया है। ये हमारा येलो डो रेडी हो चुका है। तो बस चलिए बनाते हैं अब। तो यहाँ पर ले लेना है आपको स्टील का एक प्लेट, उसमें थोड़ा सा घी लगा दीजिए ताकि जब हम मिठाई निकालेंगे ना तो आसानी से निकल जाएगा।
अब ये येलो वाला जो डो है उसे आपको लेना है, हल्का सा फैला लीजिए उंगलियों की मदद से। अब हम व्हाइट वाला डो ले लेंगे, इसे भी हल्का सा फैला लेंगे। और एक चीज़ और मैं आपको बताती हूँ, अगर ये बहुत ज़्यादा हल्का सा ऐसा चिपचिपा हो गया ना डो तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, आप इसको ना फ्रीज़र में पाँच मिनट के लिए रख दीजिए फ्रीज़र में, और उसके बाद फिर मिठाई इस तरीके से आप सेट कीजिए तो बिल्कुल मतलब चिपचिपा नहीं होगा, अच्छे से सेट हो जाएगा और मिठाई जब आप इसे प्रेस करेंगे ना तो हाथ में भी नहीं लगेगा। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से इस तरीके से प्रेस कर लीजिए, फैला लीजिए और फिर बेलन की मदद से आप इसे बेल लें इस तरीके से, जैसे मैं बेल रही हूँ। लेकिन बहुत ज़्यादा पतला मत बेलिएगा, हल्का सा मोटा ही रखना है इस तरीके से। और अब जो है इसे हमें रोल कर लेना है। इसीलिए मैंने बोला था घी लगाने के लिए, हमने नीचे घी लगाया ना, इसकी वजह से ये आसानी से निकल रहा है, नहीं तो ये ना प्लेट में चिपक जाएगा। तो बस इसे हम रोल करेंगे और बिल्कुल प्लेट के सेंटर में रखेंगे और जिस तरीके से मैं अभी रोल कर रही हूँ वैसा आपको रोल करके इसे बड़ा कर लेना है। लेकिन ये प्लेट हल्का सा मतलब छोटा है तो अब इस रोल को ना मैं दो भाग में डिवाइड करूंगी, यानी कि कट कर लूंगी। क्योंकि जो मार्केट में मिठाई मिलती है वो कैसे होते हैं, लंबे लंबे से होते हैं और पतले होते हैं, इतना ज़्यादा मोटा नहीं होता है। तो एक पार्ट मैं साइड में रखती हूँ और ये जो प्लेट के ऊपर हमारा जो पार्ट है मिठाई का, उसे फिर हम इस तरीके से लंबा कर लेंगे हथेलियों की मदद से। और आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा हल्का सा मैंने घी जो इस्तेमाल किया है, उसकी वजह से कितना
मिठाई का जो दूसरा वाला पार्ट है उसे भी हम ले लेंगे और उसे भी सेम प्रोसेस से रोल कर लेना है आपको। यहाँ पर ये हमारी जो मिठाई है वो अच्छे तरीके से हमने शेप देकर रेडी कर लिया है और इसे हम बनाने वाले हैं बिल्कुल मार्केट की मिठाई के जैसा। तो आपको लेना होगा चांदी का वर्क, जैसे मैं लगा रही हूँ वैसे ही लगाइएगा, क्योंकि चांदी का वर्क में अगर आप थोड़ा सा भी उंगली लगाएंगे ना तो आपकी उंगली में वो चिपक जाएगा। तो जैसा वो कागज में होता है बस उसे इस तरीके से आप मिठाई के ऊपर रख के प्रेस कर दीजिए। तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट मिठाई बनी है, लेकिन अभी ये अधूरी है, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। अब इसे हम 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे फ्रीज में। 10 मिनट के बाद मिठाई हमारी सेट होके रेडी हो जाएगी। 10 मिनट हो गया है, मैंने निकाल लिया है मिठाई को। जो किनारे हैं ना उसे हम कट कर लेंगे और इसे साइड में रखते हैं। अब हम मिठाई को कट करते हैं। तो इसे मैं थोड़ी-थोड़ी दूरियों पे इस तरीके से कट कर रही हूँ। सारी मिठाई को एक मतलब एक साइज में हम कट करेंगे और जो किनारे वाला पार्ट है उसे साइड में रख देंगे। और आप देख सकते हैं कितना इजीली ये कट हो रहा है और इसका टेक्सचर का आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना बनकर रेडी हुआ है। तो अब इसे और अच्छे से हम डेकोरेट करने वाले हैं ताकि मतलब बिल्कुल मार्केट जैसा लगे ये। तो मेरे पास ये मिठाई का जो नीचे वाला होता है ना पेपर, वो था, तो मैं इसी पे इस मिठाई को रख रही हूँ। और उसके बाद आपको ज़रूरत पड़ेगा थोड़ा सा फूड कलर का, जिसे आपको दूध में डाल करके ऑरेंज फूड कलर लीजिए या फिर रेड ले लीजिए और दूध में डाल करके इस तरीके से बना लीजिए। और मैंने मिठाई के ऊपर इसके पहले थोड़ा सा पिस्ता का जो ग्रेट करके रहता है ना वो डाल दिया था, कतरन आप बोल सकते हैं पिस्ता का।
और अब एक लकड़ी लीजिए और उसमें थोड़ा सा कागज़ लपेट लीजिए और उससे एक एक ड्रॉप जो है ना, जो रेड हमने मिल्क बनाया है या केसर का मिल्क आप यूज़ कर सकते हैं, उससे एक एक ड्रॉप डाल देंगे। और यहाँ पर मैं केसर के धागे कुछ ली हूँ तो एक एक केसर का धागा हम मिठाई के ऊपर रख देंगे। तो यहाँ पर ये फाइनल हमारा जो मिठाई बनकर रेडी हो गया है, जो कि बहुत सुंदर लग रहा है दिखने में, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, जैसे कि बिल्कुल हम मार्केट में देखते हैं। और ये मिठाई काफ़ी महंगी रहती है, कम से कम 700-800 रुपये किलो तो आपको मिलेगा ही। और ऐसा टेस्ट भी नहीं होगा जैसे कि अपने घर में हमने बना कर रेडी किया है। बहुत खूबसूरत मिठाई और बहुत सुंदर, बहुत डिलीशियस मिठाई बनकर रेडी हुई है। तो इस मिठाई को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। और यहाँ तक अगर आप आपने वीडियो देख ही लिया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। एक मिठाई मैं आपको तोड़ करके दिखाऊंगी कि इसका टेक्सचर किस तरीके से अंदर से भी ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा ड्राई बन गया है, बहुत सूखा सा लग रहा है, बिल्कुल नहीं। ये देखिए, तो मैं आपको तोड़ करके दिखा रही हूँ कि अंदर से ये कितना ज़्यादा नरम सॉफ्ट टेक्सचर बनकर रेडी हुआ है। बिल्कुल एकदम परफेक्ट, मतलब ऐसा लग ही नहीं रहा है कि इसमें मावा खोया हमने नहीं डाला है। तो रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक।